Hello friends, welcome to online study point. तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। तो देखिए दोस्तों, आपको जैसा पता है कि ये हमारा जो डेली शाम का सात बजे टाइमिंग होता है, ये होता है GK booster test का, जो कि अपकमिंग एग्जाम होने वाले हैं आपके रेलवे, एसएससी, पीएससी, पुलिस, लेखपाल भर्ती, शिक्षक भर्ती, एनटीपीसी ग्रुप डी, सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पचास क्वेश्चन है दोस्तों। आपको साथ में सॉल्व करना है और लास्ट में अपना कमेंट बॉक्स में स्कोर बताना है। सारे क्वेश्चन दोस्तों बार बार पूछे जाने वाले हैं, तो इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और देखिए दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो फटाफट से चैनल को subscribe कर लीजिए इस तरह से, और साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है, ये घंटी है, उसको ऑन कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर नोटिफिकेशन नहीं मिलता। देखिए दोस्तों, आज आप देख लीजिए कि जो बेल आइकन है, इसको आपने ये जो ऐसा आइकन बना है ना दोनों साइड में, ये ऐसा अगर आपने प्रेस किया कर रखा है तो आपको नोटिफिकेशन मिल रहा होगा। और इसका PDF फाइल देखिए हम टेलीग्राम पे भेज देते हैं, तो आप फटाफट से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर आपके पास टेलीग्राम नहीं तो आप इंस्टॉल कर लीजिए प्ले स्टोर से, वहाँ पे online Study Point search करके भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसा लोगो आएगा उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और देखिए आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे आपको कोई भी सवाल डाउट है वहाँ पे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम की लिंक भी दी गई है, साथ में फेसबुक पेज लाइक कर लीजिए, फेसबुक पेज पर भी डेली नोट शेयर किए जाते हैं दोस्तों, आप ज़रूर subscribe कर लें, ठीक है। चलिए देखिए हमारे कल के टॉपर देख लेते हैं, अर्जुन मुखिया, आर्यन अकमल, रमाकांत सिंह, गोविंद प्रजापति, छायन बर्मन, ठीक है। तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई, बहुत अच्छा प्रयास करें। देखिए जिन स्टूडेंट्स का नाम नहीं आता है वो नेक्स्ट में प्रयास करें कि आप अच्छा स्कोर करें ताकि आपका भी नाम यहाँ पे आ जाए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए उससे पहले हमारी न्यू टाइम टेबल जो Online Study Point की बन गई, डेली बारह बजे रात में करंट अफेयर्स अपलोड हो जाता है। दोपहर में तीन बजे देखिए इंडियन इकोनॉमी की क्लास होती है, तो अभी इंडियन इकोनॉमी क्लास अपलोड कर दी गई, तो आप जरूर देख लीजिएगा। GK booster test तो आप दे ही रहे हैं, साथ में ठीक आठ बजे साइंस बूस्टर टेस्ट। कल दोस्तों नहीं हो पाया था, कुछ टेक्निकल इशू हो गया था साइंस बूस्टर टेस्ट में, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। और रात को नौ बजे जियोग्राफी हिस्ट्री की क्लास रहती है मैम की, ठीक है। तो पाँच क्लास आप अटेंड किया करें। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी बंदोबस्त कहाँ लागू किया था? अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी बंदोबस्त को कहाँ लागू किया था? फटाफट से बताएंगे। सारे क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन आपके रिवाइज हो जाते हैं, तैयार हो जाते हैं, इसलिए आप इस टेस्ट को लास्ट तक दीजिएगा और स्कोर अपना कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों फटाफट से आंसर बताइए, अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी बंदोबस्त कहाँ लागू किया था? चलिए वेरी नाइस दोस्तों, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी में। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, देखिए नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियाट के संपादक कौन थे? नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियाट के संपादक कौन थे दोस्तों? फटाफट से कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर सेकंड का। चलिए बहुत बढ़िया प्रयास कर रहे हैं आप प्यारे, प्यारे मित्रों, चलिए बताइए फटाफट से, नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियाट के संपादक कौन थे? चलिए बहुत बढ़िया। देखिए आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे जीके ब्रह्मास्त्र PDF आपके लिए चल रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है सारे एग्जाम के लिए। फिफ्टी परसेंट ऑफर चल रहा है इसमें दोस्तों, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए, सारे सब्जेक्ट के फोर्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाएगी। जीके का निचोड़ है इसमें पूरा बिल्कुल सार संग्रह दिया गया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप उस पर परचेज कर सकते हैं।
स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसे लेकर रहूँगा। यह कथन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किस अधिवेशन में व्यक्त किया था? तिलक ने किस अधिवेशन में यह व्यक्त किया था? बताइए। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसे लोग लेकर रहूँगा। तिलक जी ने सर्वप्रथम किस राष्ट्रीय, किस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन में व्यक्त किया था ये? बट फटाफट से बताइए दोस्तों। देखिए एक बार सभी स्टूडेंट वीडियो को लाइक कर दें। चलिए दोस्तों, बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा लखनऊ 1916 में। ठीक है, चलिए तो ये वाला क्वेश्चन मैंने अभी कराया, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार से लेकर हूँ, किसने सर्वप्रथम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन व्यक्त किया था, तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए Bal Gangadhar Tilak. Question number fifth देखिए आपकी स्क्रीन पर है, जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन था? जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार कौन था दोस्तों? कमेंट बॉक्स में फटाफट से बताएंगे आप लोग जल्दी से। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, आपको दोस्तों ये GK Booster Test कैसा लगता है अपना फीडबैक जरूर बताइए दोस्तों, कमेंट बॉक्स में फीडबैक दीजिए। देखिए उत्साहवर्धन कर, करते रहा करिए, काफ़ी अच्छा लगता है हमें भी और आपको भी। ठीक है, चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मेरे प्यारे में तो ऑप्शन डी मंसूर। ठीक है, चाणक्य का अन्य नाम क्या था दोस्तों? आपको बताना है चाणक्य का अन्य नाम क्या था। चार ऑप्शन दिए दोस्तों, कुछ सिंपल क्वेश्चन है, कुछ टफ क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए गए हैं। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Vishnugupta. Question number seventh है, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है बताइए फटाफट से। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? चलिए वेरी नाइस दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए बहुत बढ़िया, option C Kaivalya. Question number eighth है, किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा था? किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा था? क्वेश्चन नंबर एट्थ का आंसर बताएं, किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा था? चलिए वेरी गुड दोस्तों, बहुत अच्छा प्रयास, काफ़ी अच्छा दोस्तों। पचास क्वेश्चन है आपके, पूरे सॉल्व करिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए Gul Badan Begum option A right हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? बरेली विद्रोह का नेता कौन था दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की में बताइए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बरेली विद्रोह का नेता कौन था? चलिए एक्सीलेंट दोस्तों, very nice, option A right हो जाएगा खान बहादुर। ला ये हमारा क्वेश्चन नंबर टेंथ है, शून्यता के सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम क्या है? शून्यता के सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम जल्दी से बताएंगे। एक बार सारे स्टूडेंट इस वीडियो को शेयर कर दीजिए दोस्तों। दो हज़ार स्टूडेंट का टारगेट रहता है हमारा डेली लाइफ का, ताकि सारे ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट जुड़ जाएं। मज़ा आए आपको टेस्ट देने में, ज़्यादा से ज़्यादा लोग रहेंगे तो आपको कंपटीशन भी अच्छा रहेगा। तो जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दीजिए प्यारे मित्रों, फटाफट से लिंक को कॉपी करिए, एक बार सारे स्टूडेंट शेयर कर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। बताइए इसका आंसर। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, शून्यता का सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम क्या है? चलिए नागार्जुन, क्वेश्चन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? मुंडा विद्रोह के नेता कौन थे बताइए। मुंडा विद्रोह के नेता कौन थे बताइए दोस्तों फटाफट से, मुंडा विद्रोह के नेता कौन थे फटाफट से बताएंगे।
चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा बिरसा मुंडा, ठीक है, ऑप्शन ए। एलोरा में गुफाओं तथा शैलकृत मंदिरों का संबंध किससे है? एलोरा में गुफाओं तथा शैलकृत मंदिरों का संबंध है, बताइए फटाफट से बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का आंसर फटाफट से बताइए दोस्तों। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर कौन थे दोस्तों? फटाफट से बताएंगे। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? चलिए बहुत अच्छा दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पामर्स्टन, ठीक है, option B Palmerston. Question number fourteen है, नेहरू राष्ट्रभक्त है जबकि जिन्ना राजनीतिक राजनीतिज्ञ है, यह कथन किसका है? नेहरू राष्ट्रभक्त है जबकि जिन्ना राजनीतिज्ञ, यह कथन किसका है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर बताइए। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा option D Maulana Azad. Question number fifteen है, महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित की गई पत्रिका का क्या नाम था? महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित की गई पत्रिका का नाम क्या था? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर बताएंगे फटाफट से। चलिए वेरी गुड दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी इंडियन ओपिनियन, ठीक है। महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित की गई पत्रिका का क्या नाम था? Indian opinion. निम्नलिखित में से किसका संबंध संगीत से है? किसका संबंध, किस वेद का संबंध संगीत से है? चलिए बहुत अच्छा प्रयास, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? चलिए वेरी गुड, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सामवेद का संबंध संगीत से है। कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं थे? कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं थे? फटाफट से इसका आंसर बताएं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का। चलिए बताइए दोस्तों, बहुत बढ़िया दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए सुरेंद्र नाथ बनर्जी। लाल बाल पाल त्रिकुट का कौन व्यक्ति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ? लाल बाल पाल त्रिकुट का कौन सा व्यक्ति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ था? फटाफट से बताइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एटीन्थ। चलिए दोस्तों बहुत बढ़िया, लाला लाजपत राय, ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। रामानुजाचार्य किससे संबंधित है? रामानुजाचार्य किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आंसर बताएंगे, रामानुजाचार्य किससे संबंधित है? चलिए बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर हो जाएगा विशिष्टाद्वैतवाद, ठीक है, ऑप्शन सी। अल्लाह रखा प्रसिद्ध वादक किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर बताएंगे जल्दी से। एक बार सारे स्टूडेंट, जो स्टूडेंट देख रहे हैं सभी स्टूडेंट एक बार इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर अगर अभी तक आपने नहीं किया तो शेयर कर दें, और चैनल को subscribe नहीं किया, जो स्टूडेंट नए जुड़े हैं उनको बता दूं कि डेली शाम को सात बजे हमारा GK Booster Test होता है, तो आप ज़रूर पार्टिसिपेट किया करें। आगामी सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, चैनल को subscribe कर लीजिए जल्दी से। चलिए बहुत बढ़िया, option C tabla. Question number twenty one है, मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? बताइए फटाफट से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आंसर।
मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? चलिए बहुत बढ़िया, आगा खां, ठीक है, option A Aga Khan. Question number twenty two, Subhash Chandra Bose के त्यागपत्र के बाद कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ? सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र के बाद कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आंसर बताइए। चलिए बहुत अच्छा दोस्तों, ऑप्शन सी राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। भारत के एक राज्य का राज्यपाल अपने कृत्य के लिए किस उत्तरदायी है? भारत का एक राज्य, भारत के एक राज्य का राज्यपाल अपने कृत्य के लिए किसके प्रति उत्तरदायी है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति के प्रति, ठीक है। भारत में सभी फौजों का सुप्रीम कमांडर कौन होता है? भारत में सभी फौजों का सुप्रीम कमांडर कौन होता है? तीनों सेनाओं का सेनापति कौन होता है? चलिए बहुत बढ़िया, भारत का राष्ट्रपति, ठीक है, option D. Question number twenty five है, भारत में प्रथम आम निर्वाचन चुनाव कब हुआ था? भारत में प्रथम आम निर्वाचन कब हुआ था? बताइए दोस्तों जल्दी से। चलिए वेरी गुड, ऑप्शन डी 1952 में। भारत के अंतिम भारतीय, भारत के अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? भारत के अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आंसर जल्दी से बताइए आप लोग। भारत के अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? बताइए दोस्तों जल्दी से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। चलिए वेरी नाइस दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B C Rajagopalachari. Question number twenty seven है, केंद्रीय प्रशासनिक सेवा परीक्षा हेतु अधिकतम आयु सीमा क्या है? केंद्रीय प्रशासनिक सेवा परीक्षा हेतु अधिकतम आयु सीमा क्या है? बताइए जल्दी से। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा option D thirty two year, ठीक है। सार्क का मुख्यालय किस शहर में है? सार्क के बारे में आपको कई बार बता चुका हूँ, सार्क का मुख्यालय किस शहर में है बताइए जल्दी से। देखिए दोस्तों, सार्क का फुल फॉर्म पहले देख लेते हैं, South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। तो सार्क का फुल फॉर्म हो गया है। और सार्क की स्थापना कब हुई थी? सार्क की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? चलिए 1985 में इसकी स्थापना की गई थी, ये भी याद रखेंगे आप। इसके साथ साथ इसका मुख्यालय किस शहर में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका काठमांडू में, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। कितने वर्तमान में कितने सदस्य देश है इसमें? तो आठ सदस्य इसमें। कौन कौन से? अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका, ठीक है। चलिए इसका राइट आंसर क्या आएगा? सार्क का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? काठमांडू। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। राजस्व कर का कौन सा स्रोत भारत सरकार को अधिकतम राजस्व प्रदान करता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन आपके स्क्रीन पर है दोस्तों, बताइए जल्दी से।
दोस्तों और कौन सी क्लास स्टार्ट करवानी है बताइए, मैं अभी जो है मैथ्स की और रीजनिंग की क्लास स्टार्ट करने के लिए सोच रहा हूँ, ठीक है। आप लोग बताइए कौन कौन सी क्लास चालू करवानी है, मैं आपके लिए कोई भी आपके एग्ज़ाम में तैयारी बिल्कुल रुकने ना पाए, आपका एग्ज़ाम बेहतर से बेहतर हो। और कौन सी सब्जेक्ट और स्टार्ट करनी है आप हमें अपना फीडबैक ज़रूर दे दोस्तों, ठीक है। देखिए आपकी डिमांड पर मैंने साइंस की सीरीज़ शुरू करवाई सर से दूसरे चैनल पर, और आप ही की डिमांड पर जो है हिस्ट्री ज्योग्राफी भी क्लास चल रही है। तो आप बताइए आपका क्या सजेशन है, सारी क्लासेस शुरू करवा करवाई जाएंगी आपके लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर इसका ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा उत्पादन शुल्क। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, देखिए भारत में जनगणना कितने वर्षों के बाद की जाती है? भारत में जनगणना कितने वर्षों के बाद की जाती है? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन बी दस, ठीक है, दस वर्षों बाद की जाती है। हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में अभी तक कितनी भाषाओं को शामिल किया गया है? संविधान की आठवीं अनुसूची में अभी तक कितनी भाषाओं को शामिल किया गया है दोस्तों? फटाफट से इसका आंसर बताएंगे जल्दी से। चलिए तो बाईस भाषाओं को शामिल किया गया, ठीक है। जो एट्थ शेड्यूल है दोस्तों उसमें बाईस भाषाओं को शामिल किया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा विघटित हो जाती है, राज्यसभा का विघटन हो जाता है, बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने, ये क्वेश्चन पॉलिटी में रिपीटेड क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है ये। चलिए थर्टी टू का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? चलिए कभी नहीं भंग होती, ठीक है। राज्यसभा का अपर हाउस है ये, उच्च सदन है इसको कहते हैं, ये कभी विघटित नहीं होती है, लोकसभा का विघटन होता है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर है प्यारे मित्रों, बताइए जल्दी से। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कब स्थापना हुई थी, ये मैं सब बता चुका हूँ और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो द हेग में, जो कि नीदरलैंड में स्थित है, ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है, हेडक्वार्टर है द हेग में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन फोर्टी फाइव में, ठीक है। अर्धरात्रि सूर्य की भूमि कौन सा देश कहलाता है? अर्धरात्रि सूर्य की भूमि कौन सा देश कहलाता है? क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का आंसर दोस्तों बताइए जल्दी से। और आपको ये क्लास कैसी लगती है, GK Booster Test का वेट कौन-कौन करता है और ये कैसी लगती है क्लास, ये आपको क्या-क्या इसमें बेनिफिट होता है, आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दीजिए। और अगर कुछ अच्छा लिखना हो तो लिख सकते हैं, देखिए हमें अच्छा लगता है, उत्साहवर्धन करते रहा करिए दोस्तों, ठीक है। चलिए राइट आंसर हो जाएगा इसका अर्धरात्रि सूर्य की भूमि का देश नॉर्वे है, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए। थर्टी फाइव का आंसर बताइए दोस्तों फटाफट से। ज्वार भाटा सामान्यतः चौबीस घंटे में कितनी बार आता है? ज्वार भाटा सामान्यतः चौबीस घंटे में कितनी बार आता है प्यारे दोस्तों, जल्दी से बताइए।
चलिए बहुत बढ़िया, राइट आंसर क्या आएगा? दो बार, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। थर्टी सिक्स की तरफ देखते हैं दोस्तों, कर्क रेखा, कर्क रेखा ये जो है क्वेश्चन पढ़िए आप और ऑप्शन पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा। ये जो है क्या है, भूमध्य रेखा के पास से गुजरने वाली रेखा है, या फिर मानसून क्षेत्र से होकर वाली गुजरने वाली रेखा है, या फिर साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा है, या फिर साढ़े तेईस दक्षिणी अक्षांश रेखा है। बताइए जल्दी से। मैप एटलस, जब भी ज्योग्राफी क्वेश्चन आता है मैं कितनी बार बोलता हूँ, मैप एटलस से देखेंगे तो आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। कितने स्टूडेंट मैप के साथ पढ़ते हैं बताइए, कितने लोगों के पास एटलस है, मैप है? चलिए बहुत अच्छा दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा है कर्क रेखा। मकर रेखा कौन सी रेखा है बताइए? मकर रेखा। थर्टी सेवन का आंसर बताइए दोस्तों। चलिए बहुत बढ़िया, थर्टी सेवन का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा है, ठीक है। थर्टी एट है आपके स्क्रीन पर। ग्लोब पर कुल अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है? अक्षांश रेखाओं की संख्या बताइए जल्दी से, यानी लेटीट्यूड्स, इंग्लिश में लेटीट्यूड्स कहते हैं, इसकी टोटल कितनी संख्या है? चलिए 180 राइट आंसर आएगा ऑप्शन बी 180, ठीक है। हमारी पृथ्वी कितने देशांतर में बटी हुई है? हमारी पृथ्वी कितने देशांतर यानी लॉन्गिट्यूड्स कितने देशांतर में बटी हुई है? फटाफट से बताइए दोस्तों, बताइए जल्दी से। थर्टी नाइन का आंसर बताइए। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा थ्री सिक्सटी। अगला क्वेश्चन है, कर्क रेखा, कर्क रेखा निम्नलिखित देशों में से किन से गुजरती है? आपको बताना कर्क रेखा किन देशों से गुजरती है इनमें से, बताइए जल्दी से। चलिए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका फोर्टी नंबर का भारत और सऊदी अरब। देखिए जो कर्क रेखा है दोस्तों, यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये कितने देशों से गुजरती है? मैक्सिको से, पश्चिमी सहारा, मॉरिटानिया से, माली से, अल्जी माली, अल्जीरिया, लीबिया, चाड, मिस्र, सऊदी अरब, यूएई, ओमान, भारत, बांग्लादेश, म्यांमार और चीन, ताइवान। देखिए दोस्तों ये जो आप मैप देखेंगे, एटलस देखेंगे, तो उसमें एक ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा जरूर देखिएगा और पूरे कंट्री आप देखिए कौन कौन सी कंट्री से गुजरती है। मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूजन भी है एक दो कंट्री को लेकर, तो आप ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी हुई है बताइए? पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है। फोर्टी वन का आंसर बताइए। चलिए बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। फोर्टी टू का आंसर बताएंगे। इक्विनॉक्स वर्ष के दो काल जब दिन और रात बराबर होते हैं।
कौन कौन से दिन है जब वर्ष में बराबर होते हैं, बताइए। 21 मार्च और 23 सितंबर को दिन और रात बराबर होते हैं, ठीक है, इक्विनॉक्स। उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है दोस्तों? उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री आपकी स्क्रीन पर है। चलिए बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इक्कीस जून को, ठीक है। इक्कीस जून को उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। कर्क रेखा और मकर रेखा क्षेत्र को क्या कहते हैं? कर्क और मकर रेखा के क्षेत्र को क्या कहते हैं दोस्तों? क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का आंसर बताइए। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन इसका सी राइट हो जाएगा, उष्ण कटिबंध। भारत की विदेशी मुद्रा रिजर्व, भारत की विदेशी मुद्रा रिजर्व का अभिरक्षक कौन है? बताइए। ये क्वेश्चन मैं कई बार करा चुका हूँ आपको टेस्ट में। बहुत बढ़िया दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का आंसर क्या हो जाएगा? रिजर्व बैंक, ठीक है, RBI, reserve bank of India जो है कि भारत का केंद्रीय बैंक है, बैंकों का बैंक है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। वर्तमान में गवर्नर कौन है आरबीआई के? कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मुद्रास्फीति नियमित होती है, मुद्रास्फीति का नियंत्रण कौन करता है? मुद्रास्फीति किसके द्वारा नियमित की जाती है? पता है सभी लोगों को। चलिए बहुत बढ़िया, राइट आंसर हो जाएगा इसका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा, ठीक है। सेवन के आंसर बताएंगे, कौन योजना आयोग का पदेन सभापति होता है, पदेन अध्यक्ष होता है? अभी तो नीति आयोग बन गया है, पहले योजना आयोग था। चलिए बहुत बढ़िया, नीति आयोग अब हो गया योजना आयोग के स्थान पर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री, भारत का प्रधानमंत्री योजना आयोग यानी नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष होते हैं। गाडगिल फार्मूला किससे संबंधित है? गाडगिल फार्मूला किससे संबंधित है बताइए। चलिए वेरी नाइस दोस्तों, बहुत बढ़िया, इसका राइट ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। भारत में सामुदायिक विकास परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है बताइए दोस्तों। चलिए बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत में सामुदायिक विकास परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? चलिए बहुत बढ़िया, इसका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, उन्नीस सौ चौंतीस में भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था किसने लिखी थी? नियोजित अर्थव्यवस्था प्लान्ड इकोनॉमी किसने लिखी थी? सर एम विश्वेश्वरैया, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। तो ये थे हमारे साइंस बूस्टर टेस्ट के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। डेली शाम को सात बजे आपको ये मिलता है, ठीक आठ बजे आपको रेडी रहना है, ठीक आठ बजे जनरल साइंस बूस्टर टेस्ट के लिए, ठीक है। साइंस बूस्टर टेस्ट भी आप लोगों की डिमांड पर स्टार्ट किया गया है, तो उसको नोटिफिकेशन आना है, आपको रेडी रहना है। कल का साइंस बूस्टर टेस्ट नहीं हो पाया था, कुछ टेक्निकल इशू हो गया था दोस्तों, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। आज का पक्का होगा, रेगुलर होगा आपसे, ठीक है। चलिए वीडियो अच्छी आए तो लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को subscribe कर लें। देखिए दोस्तों, हमारा जो नया चैनल हमने बनाया है फाइव मिनट जी के, काफ़ी लोगों को पता होगा, जो नए स्टूडेंट जुड़े हैं उनको बता दूं, फाइव मिनट के अंतर्गत बेस्ट आपको जो है कंटेंट दिया जाएगा फाइव मिनट जी के नए चैनल में। अभी तक आपने subscribe नहीं किया तो फटाफट से जाके subscribe कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई। देखिए वहाँ पर दोस्तों टेन के सब्सक्राइबर का टारगेट है, अगर आप चाहें तो आज ही subscribe करके subscribe करके टेन के कंप्लीट कर दे। उस टेन के subscribe होने पर हमने सोचा है पहली वीडियो पोस्ट करेंगे, तो फटाफट से उसको subscribe कराइए, अपने दोस्तों को बताइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जुड़ सके। ठीक है, मिलते हैं दोस्तों कल नई वीडियो के साथ, नए GK Booster Test के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।